हेलो दोस्तों, cook with neeraja में आपका स्वागत है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ गुथे हुए आटे से एक ऐसी recipe जो आपके बच्चों को काफ़ी पसंद आने वाली है और आप अपने बच्चों के टिफ़िन में भी इसे आसानी से बना सकते हैं। और जब भी आपके बच्चों का कुछ खाने का मन ना हो तो इस तरीके से आप हेल्दी और आसान से बनने वाली recipe ट्राई ज़रूर कीजिए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। recipe पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो recipe शुरू करते हैं। recipe शुरू करने इस यहाँ पर मैंने लिया है एक कटोरी आटा, जो हम रोटियाँ बनाते हैं उसी आटे का मैंने यहाँ यूज़ किया है। यहाँ हम डालेंगे आधा चम्मच नमक और थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए हमें आटे को गूंदना है। जिस तरीके से हम पूड़ी का आटा गूंदते हैं उसी प्रोसेस से हम इस आटे को गूंदेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम आटे को अच्छी तरीके से गूंद लेते हैं और एकदम मसलते हुए इसको अच्छी तरीके से मसल लेना है। अगर आपके पास रखा हुआ आटा है, जिस तरीके से हम रोटियाँ बनाते हैं उसका आटा बच जाता है, तो उस आटे का भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। उसमें सिर्फ आपको थोड़ा सा नमक ऐड करना है और आप इस तरीके से माने इस recipe को बना सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मेरा आटा भून कर रेडी हो गया है। तो हम इसकी लोइयाँ बना लेते हैं और जिस तरीके से हम पूड़ियाँ बेलते हैं उसी प्रोसेस में हमें इनकी पूड़ियाँ बनाते जाना है। तो चलिए हम पूड़ियाँ बना लेते हैं इसकी। और हमें एकदम मोटी भी नहीं बनाना है और एकदम पतली भी नहीं, थोड़ा सा मीडियम बनाना है हमें यहाँ। तो इस तरीके से हम पूड़ियाँ बनाते जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने पूड़ियाँ बनकर रेडी है एक। तो इसी प्रोसेस से हम सभी पूड़ियों को बनाते जाएंगे। तो चलिए हम सभी पूड़ियों को बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर पूड़ियाँ बनाकर रेडी कर ली हैं। तो गैस पर मैंने पानी बॉईल करने के लिए पहले से ही रख दिया था और इसमें मैंने एक चम्मच ऑयल का यूज़ किया है। मैंने यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है, आप किसी भी तेल का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए पाँच मिनट तक हम इसे पूड़ियों को इसमें बॉयल होने देंगे और जिसमें मैंने ऑयल का यूज़ किया है तो इससे क्या है, हमारी पूड़ियाँ एक दूसरे से चिपकेंगी नहीं। तो देखिए चलिए इन्हें बॉयल करते हुए अब हम इसे निकाल लेते हैं। याद रखिए इसके पानी को पूरी तरीके से हमें निकाल देना है। तो देखिए मैंने यहाँ निकाल लिया है। इनको ठंडा होने के लिए हम दस मिनट के लिए रख देते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारी जो पूड़ियाँ हैं वो ठंडी हो चुकी हैं। तो अब हम इसे इस तरीके से पतला पतला कट करते जाएंगे। जिस तरीके से हमारे noodles होते हैं ना, उसी प्रोसेस से हम इसे करना है। तो देखिए इस तरीके से हम चाकू से कट करते जाएंगे। आप पिज़्ज़ा कटर से भी कट कर सकते हैं, चाकू से भी कर सकते हैं, आपको जिससे आसानी हो उस प्रोसेस से आप कर दीजिए। तो देखिए मैंने यहाँ पर जितनी भी पूड़ियाँ थी मैंने उनको सभी को कट कर लिया है। तो गैस पर मैंने कढ़ाई को पहले से ही रख दिया है। इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच ऑयल। मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है मैंने यहाँ, आप किसी भी ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए ऑयल को हम गर्म होने देते हैं। यहाँ पर हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। तो इसमें मैंने एक चम्मच जीरा और दो तीन कली मैंने यहाँ लहसुन की कटी हुई डाली है। तो यहाँ पर कटे हुए लहसुन का इसको दोनों चीज़ों को हम तड़कने देंगे। तो दो तीन मिनट तक इस तरीके से हम इसे फ्राई कर लेंगे ताकि हमारा जीरा अच्छी तरीके से भुन जाए। तो यहाँ देखिए दो तीन मिनट तक हम इसे चलाने के बाद में इसमें हम ऐड करेंगे ये सब्जियाँ। तो यहाँ पत्ता गोभी, शिमला मिर्ची, गाजर और प्याज का यूज़ मैंने यहाँ किया है। आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा सब्जी को कर सकते हैं।
तो चलिए यहाँ पर हम सभी सब्जियों को इसमें ऐड करते जाएंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर पत्ता गोभी को ऐड किया है ताकि इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर हो तो वो पूरी तरीके से इसमें अब्जॉर्ब हो जाएगा। तो हम सब्जियों को यहाँ पर सभी को इसमें ऐड कर देते हैं और थोड़ा सा सौटे होने तक हम इसे पकाते जाएंगे सब्जियों को। सब्जियों को हमें एकदम ज़्यादा नहीं पकाना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कद्दूकस किया हुआ अदरक। इससे क्या है, सब्जियों में फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। तो हम इसे मिक्स कर देते हैं और मिक्स करने के बाद में अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच सोया सॉस। तो चलिए यहाँ पर हम एक चम्मच सोया सॉस डाल देते हैं और एक चम्मच रेड चिली सॉस, एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस और एक चम्मच टमाटो केचप। इससे क्या है, थोड़ा सा खट्टा मीठे का फ्लेवर अच्छा आएगा। तो चलिए यहाँ पर हम इस मसालों को इसमें मिक्स कर देते हैं सभी को। तो यहाँ पर हम दो मिनट तक इस तरीके से चला देंगे ताकि जो मसाले हमारी सब्जियों में मिल जाएंगे। यहाँ पर मैंने दो चम्मच noodles मसाले का यूज़ किया है। तो चलिए यहाँ पर हम इसे मिक्स कर देते हैं और मिक्स करने के बाद में हम इसे दो मिनट तक चलाएंगे ताकि जो मसाले हैं वो हमारी सब्जियों में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। नमक हमें ज़्यादा यूज़ नहीं करना है क्योंकि हमने जो आटा गूंदा था उसमें भी नमक था इस और सोया सॉस में भी नमक रहता है, इसलिए नमक हमें कम ही यूज़ करना है। अब यहाँ पर हमने जो पूड़ियों के जो noodles कट किए थे अब हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको मिक्स कर देंगे और इस तरीके से हम मिक्स करते जाएंगे दो मिनट तक ताकि ये सब्जियाँ इसमें noodles में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं। तो देखिए यहाँ पर हमारी ये recipe बनकर रेडी हो चुकी है और लग रही है ना बिल्कुल मार्केट जैसी, एकदम हेल्दी तरीके से बनाया हुआ है। ये आपके और आपके बच्चों को काफ़ी पसंद आएगा और ये बच्चे आपके घर के noodles खाना पसंद करेंगे, इसको बार-बार बनवाएंगे और काफ़ी अच्छे भी लगते हैं ये खाने में और काफ़ी टेस्टी भी रहेंगे। आप उनके टिफ़िन में भी बना सकते हो, ये काफ़ी आसान तरीके से ये बन भी जाएंगे। तो आपको अगर मेरी ये recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।